मोती ने कहा, हमारा घर नगीच आ गया। हीरा बोला, भगवान की दया है, मैं तो अब घर भागता हूँ, यह जाने देगा? इसे मैं मार गिराता हूँ। नहीं नहीं, दौड़कर थान पर चलो, वहाँ से हम आगे न जाएँगे। दोनों उन्मत्त होकर बछड़ों की भांति कुलेल करते हुए घर से, घर की ओर दौड़े। वह हमारा थान है। दोनों दौड़कर अपने थान पर आए और खड़े हो गए। दड़ियल भी दड़ियल भी पीछे पीछे दौड़ा चला आ रहा था। झूरी द्वार पर बैठा धूप खा रहा था। बैलों को देखते ही दौड़ा। उन्हें बारी बारी उन्हें बारी बारी से गले उन्हें बारी बारी से गले लगाने लगा। मित्रों की आँखों में आनंद के आँसू बहने लगे। एक झूरी का हाथ चाट रहा था। दड़ियल ने आकर बैलों की रस्सियाँ पकड़ ली। झूरी ने कहा, मेरे बैल है, तुम्हारे बैल कैसे? मैं मवेशी खाने से नीलाम कर लाया हूँ। मैं तो समझा हूँ, मैं तो समझा हूँ चुराए लिए आए हो। मैं तो समझा हूँ चुराए लिए आते हो। चुपके से चले जाओ, मेरे बैल है, बेचूँगा तो बिकेंगे। किसी को मेरे बैल नीलाम करने का क्या अख्तियार है? जाकर थाने में रपट कर दूँगा। मेरे बैल है, इसका सबूत यह है कि यह मेरे द्वार पर खड़े हैं। दड़ियल झल्ला कर बैलों को ज़बरदस्ती पकड़ ले पकड़ ले जाने के लिए बढ़ा। उसी वक्त मोती ने सींग चलाया। दड़ियल पीछे हटा। मोती ने पीछा किया। दड़ियल भागा। मोती पीछे दौड़ा। गाँव के बाहर निकल जाने पर वह रुका। वह खड़ा दड़ियल का रास्ता व जाने पर वह रुका, पर पर खड़ा दड़ियल का रास्ता देख रहा था। दड़ियल दूर खड़ा धमकियाँ दे रहा था, गालियाँ निकल गालियाँ निकाल रहा था, पत्थर फेंक रहा था और मोती विजयी शूर की भांति उसका रास्ता रोके खड़ा था। गाँव के लोग यह तमाशा देखते देखते थे और हँसते थे।
हो गई।
दोनों भागते भागते जाने पहचाने रास्ते पर दोनों भाग रहे थे। भागते भागते दोनों को दोनों को ऐसा लगा कि घर पास पास में ही है। दोनों ने मुख भाषा में सलाह की कि वह अब थान पर जाकर ही रुकेंगे। दोनों भागते भागते थान पर पहुँचे और उनके पीछे पीछे उनका नया मालिक भाग रहा था। नया मालिक दड़ियल भी भाग रहा था। झूरी दरवाजे पर बैठकर धूप खा रहा था। उसने दोनों बैलों को देखा तो दौड़कर गले लगा लिया। दोनों के आंखों से आंसू बहने लगे। एक ने एक तो झूरी का हाथ चाटने लगा। पीछे से दड़ियल ने आकर दोनों बैलों की रस्सियां पकड़ ली। झूरी ने उससे कहा, यह मेरे बैल हैं क्योंकि मेरे दरवाजे पर खड़े हैं। तो दड़ियल बोला, मैंने इन्हें नीलामी नीलामी में खरीदे हैं। झूरी ने कहा, मुझे तो लगा तुम इन्हें चुरा के लाए हो। यह मेरे बैल है और इन्हें बेचने का अधिकार किसी को नहीं है। जब मैं बेचूंगा तो यह बिकेंगे। चले जाओ चले जाओ यहाँ से, नहीं तो पुलिस में रिपोर्ट कर दूंगा। दड़ियल चिल्ला कर बोला, यह मेरे बैल है और उनके गले में और उनके गले की रस्सियाँ ज़बरदस्ती खींचने लगा। दड़ियल उनके गले की रस्सियाँ ज़बरदस्ती खींचने लगा। उसी समय मोती ने सींग चलाया। दड़ियल पीछे हटा। दड़ियल के पीछे पीछे मोती भाग रहा था। मोती ने उसे गांव के बाहर निकाल कर ही दम लिया। गांव के बाहर खड़ा गांव के बाहर खड़ा खड़ा दड़ियल धमकियां दे रहा था, गालियां दे रहा था, पत्थर भी फेंक रहा था, पर मोती ने उसे गांव के अंदर न आने दिया। यह सारा दृश्य गांव के लड़के देख रहे थे और हंस रहे थे। कल हम पाठ का लास्ट पेज देखेंगे, पढ़ेंगे।